नमस्कार दोस्तों, आपका अपने women and baby care channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ पीसीओडी या पीसीओएस की नेक्स्ट सीरीज़ में गर्भपात रोकने के नुस्खे लेकर आई हूँ। इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। पीसीओएस या पीसीओडी महिलाओं में होने वाला एक सामान्य हार्मोनल डिसऑर्डर है। आमतौर पर इसकी पहचान अनियमित पीरियड्स आने या पीरियड्स के ना आने, चेहरे, गर्दन, शरीर के पिछले हिस्से या पेट पर पुरुषों की तरह असामान्य बाल आने की से की जाती है। पीसीओएस की स्थिति में एक महिला के लिए माँ बनना बेहद ही मुश्किल है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान उन्हें कॉम्प्लिकेशंस होने का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। हालाँकि यह भी सच है कि काफ़ी महिलाएँ पीसीओएस से पीड़ित होने के बावजूद भी इसके लक्षणों को नियंत्रित करके प्रेग्नेंट हो रही हैं और स्वस्थ शिशु को जन्म भी दे रही हैं। इसलिए ये कोई घबराने का, ये कोई डरने का विषय नहीं है, बस थोड़ी सी सावधानी ज़रूरी है जिससे आप इस समस्या में भी बहुत सफलतापूर्वक माँ बन सकती हैं। आपका यह भी जानना ज़रूरी है कि पीसीओएस या प्रेगनेंसी संबंधित समस्याएँ भी वास्तविक हैं, इसलिए स्वस्थ प्रेगनेंसी सुनिश्चित करने के लिए इससे संबंधित सही सूचना और साधनों के बारे में जानना महिलाओं के लिए बेहद ही आवश्यक है। चलिए अब मैं आप सभी के साथ कुछ ऐसे साधारण से घरेलू नुस्खे शेयर कर रही हूँ जिनको करने से आप गर्भपात को रोक सकते हैं। इसमें सबसे पहला है हरी दूब के पंचांग यानी जड़, तना, पत्ती, फूल, फल को पीसकर उसमें मिश्री व दूध मिलाकर 150 से 200 ग्राम शरबत के रूप में सुबह शाम पिएं। इससे बेहद ही फ़ायदा मिलता है और ये गर्भपात रोकने का बहुत सफल नुस्खा है। नंबर दो, गाय का ठंडा किया हुआ दूध व जेठी मधु का काढ़ा बनाकर पिलाएँ। साथ ही साथ इस काढ़े को नाभि के नीचे भाग पर भी लगाएँ। इससे गर्भस्राव होने की संभावनाएँ कम हो जाती हैं, यानी miscarriage होने की संभावनाएँ लगभग लगभग टेन परसेंट रह जाती हैं। आपको नब्बे परसेंट का फ़ायदा मिलेगा। नंबर तीन, अशोक की छाल का क्वाथ बनाकर कुछ दिनों तक सुबह शाम पिलाने से गर्भवती स्त्री के गर्भस्राव को रो की संभावना नहीं रहती।
नंबर चार, एक पके केले को मथकर उसमें शहद मिलाकर गर्भवती स्त्री को खिलाएँ, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। नंबर पाँच, वंशलोचन, मिश्री, नागकेशर को लेकर बारीक चूर्ण कर लें। इसे दो ग्राम की मात्रा में सुबह शाम गाय के दूध के साथ खाने से बहुत ही लाभ मिलता है। यानी जो तीनों चीज़ें अपने को लेनी है, वंशलोचन, नागकेसर और मिश्री, दोनों इक्वल, तीनों इक्वल मात्रा में लेनी है। और जब तीनों को इकट्ठा आप मिला लीजिए तो सुबह शाम दो दो ग्राम गाय के दूध के साथ इसको आपको खाना है। नंबर छः, मूली के बीजों का कपड़ छान बारीक चूर्ण पीसिए, यानी मूली के बीजों को पीसकर कपड़ छान कर लीजिए और उस चूर्ण में भीमसेनी कपूर को गुलाब के अर्क में मिलाकर गर्भ ठहरने के बाद योनि में कुछ दिनों तक मलने से बहुत लाभ मिलता है। अगर किसी स्त्री को बार बार गर्भस्राव हो रहा है तो उसके लिए यह प्रयोग बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इसको कीजिए और लाभ उठाए। और नंबर सात, पीपल और बड़ी कटकरी की जड़ पीसकर भैंस के दूध के साथ कुछ दिनों तक लेने से बहुत ही फ़ायदा मिलता है। ये छोटे छोटे घरेलू उपाय हैं और ये गर्भपात रोकने में बहुत ही प्रभावशाली हैं। लगभग 200 परसेंट के करीब मैं आप सभी से गारंटी लेती हूँ कि यदि आप इन नुस्खों को करती हैं तो आप अपनी समस्या से निजात पा सकती हैं। कुछ भी हो, आपको बेहद खुश रहना है जब आप प्रेग्नेंट हो। ओम का जाप करना है, अपने दिमाग को शांत रखना है, मेडिटेशन करना है, इन सभी को हम करके अपनी इस समस्या से निजात पा सकते हैं। यदि ये मेरे उपाय आपके काम आते हैं और आपको फ़ायदा देते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और हो सके तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि आप सभी के साथ साथ औरों का भी भला हो सके। और मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें।